Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं फिर से हिबिस्कस को लेके आई हूँ क्योंकि फ्रेंड्स पिछले वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर किया था, अगर आपका प्लांट्स एक साल से ज़्यादा हुआ है आपका हिबिस्कस का प्लांट, तो उस प्लांट को अभी हमें कैसे देखभाल करनी है फरवरी महीने में। तो वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो वो वीडियो आप ज़रूर चेक कीजिएगा, मैंने डिस्क्रिप्शन में दे के रखा है। और आपका प्लांट्स अगर एक साल से ज़्यादा हुआ है तो वो वाला वीडियो आपके लिए है। और साथ में अगर आपका प्लांट्स एक साल का अभी तक नहीं हुआ है तो वो प्लांट को आपको अभी कैसे करके केयर लेनी है इस फरवरी के महीने में। फ्रेंड्स, ये सारे प्लांट्स देखिए अभी डॉर्मेंसी में थे इतने दिनों तक, यानी नींद में जैसा था, तो सारे प्लांट्स को अभी हमें जगाने का समय आ गया है। तो इसीलिए इस समय हमें ये सारे हिबिस्कस को अच्छे से न्यूट्रिशन देना पड़ेगा, किसी जो कि अभी एक साल के कम हुआ है जिस प्लांट का, तो वो प्लांट को ऐसे करके देखभाल करनी है। और आज मैं यही आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो फ्रेंड्स, इसीलिए वीडियो पूरा एंड तक देखिएगा, क्या क्या न्यूट्रिशन देना है, मिट्टी को चेंज करके नया मिट्टी देना है, चारों तरफ से ऐसा करके आपको मिट्टी उठाना है। और ये मेरा आठ इंच का पॉट है, ऐसे मुझे इसको दस इंच का पॉट में देना था, लेकिन मेरे पास पॉट नहीं है, इसलिए इसी में मैं रहने दूँगी। तो अगर आपका प्लांट बारह इंच के पॉट में है तो आपको रिपोर्टिंग नहीं करना पड़ेगा। साथ में ऐसे करके आपको जो प्लांट है उसके चारों तरफ से ऐसे करके मिट्टी उठाना है। तो डेढ़ इंच दो इंच तक आपको मिट्टी ऐसे करके चारों तरफ से उठाना है। और प्लांट के दो तीन इंच दूरी से आपको ऐसा करके खोदाई करना है और खोद के सारे मिट्टी उठाना है। तो बिल्कुल ऐसा ही करके आप भी उठाइएगा। तो इसको उठाने के बाद इस जितना भी मिट्टी हमने उठा लिया है, यहाँ पे नया मिट्टी अभी हमें भराना पड़ेगा। और फ्रेंड्स, अगर आपका प्लांट्स दो साल का है, यानी एक साल से ज़्यादा हुआ है, तो फिर आपको ये प्लांट को अच्छे से निकालना पड़ेगा। पॉट से निकाल के सारे रूट्स को भी प्रूनिंग कीजिएगा और साथ में जितना भी ब्रांचेस है वो सबको भी हार्ड प्रूनिंग करना है। तो उसके लिए आप मेरा वो वाला वीडियो ज़रूर चेक कीजिएगा। अगर आपका प्लांट्स एक साल से ज़्यादा हुआ है प्लांट, तो फिर वैसा करके कीजिएगा। या फिर आपको पता है लास्ट ईयर आपने किया था, तो फिर इस साल अगर आप नहीं करना चाहते हैं तो तब फिर ऐसा करके भी आप दे सकते हैं। फर्टिलाइज़र जितना भी देना है, मिट्टी को भी चेंज करना है, तो वो सब ऐसे करके भी आप दे सकते हैं। और देखिए ये, ये तो एक साल से कम है ये प्लांट, तो फिर इसलिए इसको लाइट प्रूनिंग आप कर सकते हैं, या फिर ऐसे ही छोड़ सकते हैं, या फिर हार्ड प्रूनिंग भी आप कर सकते हैं। जो ब्रांचेस है आपके प्लांट के हिसाब से आपको करना है। अगर बहुत ही बड़ा प्लांट है तो फिर आप हर जो प्लांट है उसको हार्ड प्रूनिंग भी कर सकते हैं। देखिए ऐसे करके आप लाइट प्रूनिंग कर सकते हैं। तो आप आपके प्लांट्स के हिसाब से कीजिएगा। तीन चार नोट छोड़ के आपको ऐसा करके काटना है हार्ड प्रूनिंग करने के लिए। और देखिए जितना भी हमने ब्रांचेस काट लिया वो सब पे ऐसे करके आपको जो फंगिसाइड पाउडर है उसको लिक्विड बना के देना है। और ब्रांचेस को काटते वक्त आपको वी शेप में काटना है, यानी 45 डिग्री एंगल में आपको काटना है। और देखिए इसको हमने अच्छे से सारे मिट्टी निकाल लिया है। और निकालने के बाद ये यहाँ पे जो मिट्टी लिया देखिए ये है वर्मी कंपोस्ट या फिर जो भी कंपोस्ट आपके पास अवेलेबल है वो एक भाग, और साथ में दो भाग मैंने गार्डन सॉइल लिया है। और उसके साथ ये नीम खली अगर आपके पास अवेलेबल है ज़रूर मिलाइएगा, और साथ में फंगिसाइड पाउडर भी आप मिलाइएगा, क्योंकि हमने रूट्स काटा है तो फंगस लग सकता है। तो अगर आपके पास अवेलेबल है तो ज़रूर मिलाइएगा, या फिर उसके बदल में आप टर्मेरिक पाउडर भी मिला सकते हैं अगर आपके पास नहीं है तो। तो वो सबको अच्छे से मिला लिया। तो ये मिट्टी तो अभी हम डालेंगे उस, और साथ में फर्टिलाइज़र भी देना पड़ेगा प्लांट्स को। तो देखिए ये है मस्टर्ड केक पाउडर, इसको आपको दो चम्मच लेना है। ये मैंने दस इंच, दस नहीं बारह इंच के पॉट के हिसाब से मैं बोल रही हूँ। और साथ में ये है बोन मिल, ये देखिए तो बोन मिल भी आपको दो चम्मच लेना है। ये बोन मिल पाउडर है और साथ में एक डस्ट फॉर्म में भी मिलता है। तो दोनों में से जो भी आपके पास अवेलेबल है वही दे सकते हैं। और साथ में ये डीएपी है, इसको आपको ऐसा करके एक आधा चम्मच लेना है। ये टेबल स्पून है, इससे आधा चम्मच लेना है। और साथ में यूरिया भी आपको देना है, आधा चम्मच से भी कम, ये देखिए। तो ऐसा करके आपको बारह इंच के पॉट में देना है। फ्रेंड्स और एक तरीके से भी आप दे सकते हैं, अगर आपके पास मस्टर्ड केक पाउडर के बदल में आप जो हॉर्न डस्ट है वो दे सकते हैं, और बोन मिल के बदल में आप जो सुपर फॉस्फेट है वो दे सकते हैं। और देखिए जो मिट्टी हमने बना लिया है उस मिट्टी को हमने थोड़ा सा प्लांट्स के चारों तरफ डाल दिया। फिर अभी उसके ऊपर में हमारा जो फर्टिलाइज़र हमने बना लिया है उसको देना है। तो ये मेरा आठ इंच का पॉट है, तो इसलिए इससे एक आधा पार्ट से भी थोड़ा सा कम मैंने डाल दिया। तो उस हिसाब से आपको भी देना है। ये बारह इंच के पॉट अगर है आपका तो ये सारे पूरा ही आपको डाल देना है। फिर उसके ऊपर में जो मिट्टी हमने बनाया ऊपर से दोबारा से डालना है। ये देखिए बिल्कुल ऐसा ही करके डालिएगा तो आपका प्लांट्स बहुत ही हेल्दी बनेगा और जल्दी से जल्दी आपको बहुत सारे फूल भी। और एक बात फ्रेंड्स, अगर आपके पास पीजीआर अवेलेबल है तो वो आप प्लांट्स में ज़रूर स्प्रे कीजिएगा। जैसे कि आज हमने इसको प्रूनिंग किया है और साथ में फर्टिलाइज़र बहुत सारे दिया है, तो इसके पहले दिन ही आपको प्लांट्स में स्प्रे करना है। एक लीटर पानी में थर्टी ड्रॉप्स जैसा अच्छे से खोल के स्प्रे कीजिएगा तो प्लांट्स जल्दी से जल्दी ग्रो करता है। तो ये अगर आपके पास अवेलेबल है तो ज़रूर कीजिएगा।
और देखिए हमारा प्लांट्स को फर्टिलाइजेशन करना भी हो गया है तो अभी हमें अच्छे से पानी देना है प्लांट्स में। तो फ्रेंड्स बिल्कुल ऐसा ही करके आप अपना हिबिस्कस को अभी केयर कीजिएगा। फरवरी के फिफ्टीन तारीख से मार्च के फिफ्टीन तक आप कर सकते हैं। तो ऐसा करके केयर कीजिएगा तो आपका प्लांट्स बहुत ही हेल्दी बनेगा और ढेर सारे फूल देगा समर्स में। तो फ्रेंड्स इतना ही था मेरा आज आप लोगों के साथ शेयर करना। Thank you so much for watching.